हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आप लोग सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थर्टीन में एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू को आज हम पढ़ेंगे। तो थर्टीन पॉइंट टू एक्सरसाइज में इन्वर्स वेरिएशन के बारे में आप पढ़ेंगे। तो इन्वर्स वेरिएशन स्टूडेंट्स क्या होता है कि इन्वर्स वेरिएशन में एक क्वांटिटी आपकी बढ़ती है तो दूसरी क्वांटिटी उसके साथ साथ घटती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें आज पढ़नी है, तो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, if P and Q are vary inversely, ठीक है, पी और क्यू है वो इन्वर्सली वेरी करते हैं, तो find the constant proportion and complete the table. तो कांस्टेंट प्रोपोर्शन आपको बताना है और उसके बाद उसकी जो टेबल जो दी हुई है उसको कंप्लीट करना। तो यहाँ पे नाइन और ये एट है, ठीक है, तो नाइन बाई एट ये दोनों में दे रखा है, तो इसका जो इन्वर्स प्रोपोर्शन बन रहा है वो नाइन बाई एट बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको यहाँ से देखना है, तो यहाँ पे इन्वर्स प्रोपोर्शन में हमें क्या करना होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है, उसके बराबर इनको सभी को लेके आना होता है। तो नाइन एट या सेवेंटी टू होते हैं ना, तो सेवेंटी टू आपका प्रोडक्ट आना चाहिए। तो यहाँ पे थ्री है ना, तो यहाँ पे मैं कितना थ्री को कितने से मल्टीप्लाई करूँ कि सेवेंटी टू आ जाए, तो ये चौबीस आएगा मेरा, ठीक है, चौबीस के बहत्तर होते हैं ना, तो ये ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जैसे हमारा सेवेंटी टू आना चाहिए, तो ये सिक्स है, तो ये मैं सेवेंटी टू और सिक्स को डिवाइड कर देता हूँ, तो ये मेरा आ जाएगा सिक्स वन ज़ा सिक्स और ये वन और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व सिक्स या कितने होते हैं सेवेंटी टू। आपको प्रोडक्ट इन दोनों का प्रोडक्ट है वो सेवेंटी टू लाना है, इनका प्रोडक्ट सेवेंटी टू, इनका प्रोडक्ट सेवेंटी टू। अभी यहाँ पे मैं कितना फोर से मल्टीप्लाई करता हूँ कि सेवेंटी टू हो जाए, तो मैं एटीन को मल्टीप्लाई करता हूँ, एटीन फोर जा सेवेंटी टू। अभी थर्टी सिक्स है यहाँ पे, तो इसको यहाँ पे कितने से मल्टीप्लाई करूँ मैं, टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे सेवेंटी टू हो जाता है, यहाँ पे सेवेंटी टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इसको मल्टीप्लाई किया सेवेंटी टू, इसको मल्टीप्लाई किया सेवेंटी टू, इसको मल्टीप्लाई किया सेवेंटी टू, यानी प्रोडक्ट आपको सेवेंटी टू चाहिए ऊपर और नीचे, जो पी और क्यू दे रखे हैं इनका प्रोडक्ट आपका बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे भी करना है। जो ये सेकंड इसका पार्ट है, तो पी और क्यू आपके ट्वेल्व और टेन दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये इनका प्रोडक्ट वन ट्वेंटी आ गया, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करते हैं ना, जितना इनका प्रोडक्ट आता है उनमें से यहाँ पे जो भी दे रखा है उसको डिवाइड करना होता है, जो आंसर आता है वो नीचे ब्लैंक स्पेस में या ऊपर लिखना होता है यहाँ पे, ठीक है। तो बारह को दस से किया तो एक सौ बीस आ गए। अभी एक सौ बीस जैसे यहाँ पे आ गए, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पे मेरे पास तीन है, तो तीन से मैं इसको भाग करता हूँ, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ए जीरो ये जीरो, तो यहाँ पे कितना आ गया फोर्टी। तो फोर्टी और थ्री को मल्टीप्लाई किया तो वन ट्वेंटी आ गया ना। इसी तरह से इसको करना है। तो ये छोटा नंबर तो ट्वेंटी को कितने से मल्टीप्लाई करें कि वन ट्वेंटी आ जाए, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं हम, तो सिक्स को ट्वेंटी से किया तो वन ट्वेंटी आ गया। अभी फिफ्टीन की टेबल में 120 आता है तो 15 एट जा आता है तो 15 एट जा 120 इस तरह से हम लोग कर सकते हैं। अगर इसमें यहाँ पे आपको नहीं पता चल पा रहा तो आपको क्या करना है, इनका जो प्रोडक्ट 120 आ रहा है ना तो 120 हमने ऐसे कर दिया और यहाँ पे ये दे रखा है, इसको डिवाइड करना है ऐसे। पाँच दूनी दस हो गए, ये बच गए दो, ठीक है, पाँच चौका बीस, ठीक है, तो ये चौबीस आ गया तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर आ गया, तो ट्वेंटी फोर को जब फाइव से मल्टीप्लाई करते तो वन ट्वेंटी आ गया, तो ये आपके सारे के सारे इन्वर्स प्रोपोर्शन में हो गए, इन्वर्सली वेरी हो गई है, ठीक है। तो इसको इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि ऊपर और नीचे जो दोनों दे रखे हैं पी और क्यू, इनका प्रोडक्ट है वो हमेशा बराबर आपका आना चाहिए, ठीक है। अभी हम स्टूडेंट्स अपना ये सेकंड क्वेश्चन का देख लेते हैं। In which of the following cases do the two quantities P and Q vary inversely. तो ये इन्वर्सली वेरी करते हैं नहीं करते, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनको सभी का प्रोडक्ट चेक करना पड़ेगा। तो अगर बराबर आ रहा है तो यस, अदरवाइज नो, ठीक है। तो ये इसको मल्टीप्लाई किया तो बारह आठ छियानवे हो गए, चौबीस चौबीस छियानवे, अड़तालीस दूनी छियानवे, सोलह छः छियानवे, बत्तीस तिया छियानवे, तो ये क्या आएगा, यस, यस। ये क्या है, ये इन्वर्सली वेरी कर रहा है, ठीक है, तो यस आएगा इसका। इसमें देखते हैं टू को नाइन से किया तो एटीन, इसको एटीन यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करते हैं एटीन नहीं आया ना, तो ये नो आएगा, ठीक है। जैसे इसको करते हैं या फिर इसको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो सारे बराबर नहीं आए, तो इसमें ये इन्वर्सली वेरी नहीं कर रही है टेबल में, ठीक है, जो भी पी और क्यू दे रखे हैं वो। अब स्टूडेंट्स इसको देख लेते हैं, पी और क्यू में यहाँ पे फोर को ट्वेंटी को मल्टीप्लाई एटी आ गया, इसको मल्टीप्लाई किया तो एटी आया, इसको मल्टीप्लाई एटी आया, इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो एटी आता है, ठीक है, इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो एटी आता है, तो सारे बराबर आ गए ना एटी के, तो यस, ये जो पी और क्यू इसमें जो भी क्वांटिटी दे रखी है वो इन्वर्सली वेरी कर रहे हैं, ठीक है, उल्टे हैं ये, ठीक है। इसके बाद इसको देख लेते हैं, यहाँ से ये पी है ये क्यू है, तो यहाँ पे थ्री को सेवन से किया तो ट्वेंटी वन, इसको करते हैं तो ट्वेंटी वन नहीं आता, इसका भी नहीं आता, इसका भी नहीं आता, तो ये क्या आएगा इसमें नो आ जाएगा। ये जो पी और क्यू है वो आपके इन्वर्सली वेरी नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें नो आ जाएगा। तो अभी स्टूडेंट्स हम अपना होमवर्क का देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स होमवर्क में हमें क्या करना है, होमवर्क में solve exercise 13.2 in fair notebook. तो स्टूडेंट्स आपको एक्सरसाइज 13.2 है वो फेयर नोटबुक में सोल्व करके देख लेनी है, और इसमें सारे क्वेश्चंस हैं इनवर्स वेरिएशन के क्वेश्चंस हैं। और इनवर्स वेरिएशन में आपको क्या करना है, जो भी टेबल बनेगी उसमें पी ऊपर और क्यू नीचे उन दोनों का प्रोडक्ट है, बाकी इसके बराबर आना चाहिए, तो वो आपकी कंडीशन लगेगी और वो सारे क्वेश्चन आपको सोल्व कर लेने हैं। Thank you students.